अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है टाइप्स ऑफ मॉडम। हमारे पास जो टाइप्स ऑफ मॉडम्स हैं वो Ch3Types के हमारे पास मॉडम होते हैं शेप और साइज़ के लिहाज से। जिसमें सबसे पहले आपके पास है एक्सटर्नल मॉडम, सेकंड वन है इंटरनल मॉडम और थर्ड वन आपका वायरलेस मॉडम है। वन बाय वन हम इनको डिस्कस करते हैं और देखते हैं इन तीनों में डिफरेंस क्या है। सबसे पहले हमारे पास है एक्सटर्नल मॉडम। एक्सटर्नल मॉडम है तो इसका मतलब ये है कि ये आपके कंप्यूटर के मदरबोर्ड और सीपीयू का हिस्सा नहीं है, बल्कि ये एक्सटर्नली तौर पे आप जो है इसको क्या करते हो, अपने कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करते हो with the help of cables, ethernet cables like. It is an external unit of computer that is connected to serial port COM और COM two of computer by means of cable. यहाँ पर ये जो कॉम और कॉम टू है ये बेटा कम्युनिकेशन पोर्ट्स हैं जिनमें आप क्या करते हो, अपने मॉडम की ईथरनेट केबल होती है उसको कनेक्ट करते हो। It is also linked to telephone lines through telephone wall jack. ये जो है आपके पास वॉल जैक जो है ये आपको नज़र आ रहा होगा बेटा, यहाँ पर ये जो आपकी वायर्स जो ईथरनेट केबल्स कनेक्टेड हुई हैं जिन पोर्ट्स में, इन्हें हम कहते हैं ये आपकी टेलीफोन वॉल जैक हैं। एक्सटर्नल मॉडम बेटा आपके पास पोर्टेबल होते हैं। पोर्टेबल से मुराद आप इनको जो है वो कभी भी अपने कंप्यूटर के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और डिसकनेक्ट कर सकते हैं विद हेल्प ऑफ वायर्स। उसके बाद ये इजी टू इंस्टॉल होते हैं, इनको इंस्टॉल करना यूज़ करना जो है वो आसान है और ये एक्सपेंसिव होते हैं, काफ़ी कॉस्टली होते हैं। और लास्ट वन ये आपके डाटा ट्रांसमिशन स्पीड जो है इनमें वो हाई होती है। सेकंड वन बात करते हैं आपकी जो सेकंड टाइप है मॉडम की, जिसे हम कहते हैं इंटरनल मॉडम है। तो इंटरनल मॉडम बेटा ये आपके जो है वो इंस्टॉल्ड होते हैं, डायरेक्टली इंस्टॉल्ड होते हैं आपके मदरबोर्ड के ऊपर, और ये आपके सर्किट्स ही होते हैं जो कि इंस्टॉल कर दिए जाते हैं और ये आपके सिस्टम का हिस्सा बना दिए जाते हैं। An internal modem is circuit board that is installed into one of the expansion slot inside the system unit of the computer. यहाँ पे एक्सपेंशन स्लॉट जो है ये आपकी कोई भी चिप है जहाँ पे आपके इस सर्किट बोर्ड को क्या किया जाता है, इंस्टॉल कर दिया जाता है। आपके जो इंटरनल मॉडम्स हैं ये आपके not portable होते हैं। इसका मतलब ये है कि एक दफ़ा अगर इनको इंस्टॉल कर दिया गया है तो आप इनको रिमूव जो है वो नहीं कर सकते क्योंकि ये आपके सिस्टम का हिस्सा है।
उसके बाद ये डिफ़िकल्ट टू कॉन्फ़िगर है। कॉन्फ़िगर से मुराद ये कि इनको जो है वो आपको इंस्टॉल करना और इनको यूज़ करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है। It means that कि आप जो है इनके लिए ड्राइवर्स का यूज़ करते हो। ड्राइवर्स क्या होते हैं, आपके पास चंद एक फ़ाइल्स होती हैं। जो फाइल्स जो हैं वो क्या करती हैं, उनमें सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होती हैं कि वो आपके इस इंटरनल मॉडम को किस तरह से जो है वो वर्किंग में लेके आएंगी। तो इन्हें हम कहते हैं ये आपके ड्राइवर्स हैं। ये लेस एक्सपेंसिव होते हैं, इनकी प्राइस जो है वो थोड़ी होती है। और उसके बाद लास्ट वन है ये डाटा ट्रांसमिशन स्पीड जो है इनकी वो स्लो होती है। डाटा ट्रांसमिशन स्पीड से मुराद इनमें जो डाटा की स्पीड है एक जगह से दूसरी जगह जाने की, मैसेज की ट्रांसफ़र होने की जो स्पीड है वो आपके पास स्लो होती है। लास्ट टाइप बेटा आपकी है वायरलेस मॉडम जिसे हम कहते हैं। ये वायरलेस मॉडम आप लोग अक्सर यूज़ करते हो, जिन्हें हम चार्जिंग डिवाइसेस भी कहते हैं। जैसे आजकल आपके पास जोंग की चार्जिंग डिवाइस है और उसके अलावा जैज़ की भी चार्जिंग डिवाइस है। इनको हमें जो है वो यूज़ करने में आसानी होती है क्योंकि ये आपके वायरलेसली कनेक्ट होते हैं। It transmit the data signals through airs. तो हम जब के पढ़ चुके हैं आपके there are two types of media, transmission media, तो हम कहते हैं ये आपके अनगाइडेड मीडिया में आते हैं जो कि आपकी एयर से सिग्नल्स को कैच करते हैं और आप तक जो है वो सर्विसेज पहुंचाते हैं। It is also known as radio frequency modem. हम इन्हें रेडियो फ्रिक्वेंसी मॉडम क्यों कहते हैं? क्योंकि ये आपकी जो रेडियो वेव्स हैं उनको कैच करते हैं और आप तक जो है वो इंटरनेट की सर्विसेज जो है वो पहुंचाते हैं। It is used with laptop computers and also with desktop computers for connecting to wireless LAN network. LAN network आपके पास बेटा ये लोकल एरिया नेटवर्क है और हम इन चार्जिंग डिवाइसेस को यूज़ करते हैं आपके कंप्यूटर्स के साथ, आपके लैपटॉप के साथ। किस लिए जी? आपके किसी नेटवर्क का हिस्सा बनने के लिए। हिस्सा बनने से मुराद ये है बेटा डाटा शेयर करने के लिए, डाटा ट्रांसमिट करने के लिए हम इस वायरलेस मॉडम को यूज़ करते हैं। आप इसे लैपटॉप के साथ भी यूज़ कर सकते हो, वाईफाई आप कनेक्ट करते हो, इसे आप अपने मोबाइल के साथ भी अटैच कर सकते हो with help of wifi. और डेस्कटॉप कंप्यूटर आपके जो पीसी होते हैं, पर्सनल कंप्यूटर जिन्हें हम कहते हैं। ठीक है बेटा, ये आज आपका लास्ट टॉपिक था थर्ड चैप्टर का जो कि डाटा कम्युनिकेशन है। यहाँ पे अख्ताम पजीर होता है। उम्मीद है बेटा आपको थर्ड चैप्टर अच्छी तरह से अंडरस्टैंड हो गया होगा। फिर भी अगर आपको कोई डिफ़िकल्टी हो तो आप बेटा कांटेक्ट कर सकते हैं। इंशाअल्लाह हम हमारा नेक्स्ट लेक्चर जो होगा वो चैप्टर नंबर फोर हम स्टार्ट करेंगे।